हेलो प्यारे बच्चों, क्या हालचाल आप सभी के। आज के वीडियो में अपन बात करेंगे, स्टूडेंट्स की काफ़ी प्रॉब्लम्स भी होती है। वैसे मैंने ब्लूप्रिंट बनाया था और इसके बारे में, हालांकि बोर्ड का आया था, मैंने उसके बारे में बताया था। मैं बात कर रहा हूं RBSE एग्जाम 2024 की, 2024 12THBOARDEXAM की मैं बात करने वाला हूं, जिसमें पेपर का जो पैटर्न है वो किस प्रकार का है, कितने क्वेश्चंस किस किस प्रकार के, कितने नंबर के, कितने नंबरिंग कौन से क्वेश्चन की रहती है, वो थोड़ा सा ब्लूप्रिंट में बच्चों के बहुत कम समझ में आता है। तो बच्चों की वजह से रिक्वायर भी थी और आज मैं उसी के बारे में बात बताने आया हूं प्यारे दोस्तों। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है। आपके इसके रिगार्डिंग कोई भी डाउट्स है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, आपका जो भी डाउट्स है उसको क्लियर किया जाएगा। मुझे उम्मीद है वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखोगे और शेयर भी जरूर करोगे। चलिए बात करते हैं। तो 12th एग्जाम का टाइम टेबल है वो मैंने बता दिया था, एग्जाम कब से स्टार्ट है, कौन से एग्जाम कब होगी, वो सारा पैटर्न मैंने आपको बता दिया था। ओके डन। हर एक वीडियो इससे रिगार्डिंग 2023, 22, 2020 में जो ओल्ड क्वेश्चंस आए हुए थे टॉपिक वाइज, वो भी मैंने आपको बता दी है। तो 12th एग्जाम से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, 100 में से 100 नंबर कैसे आए, किस तरीके से लिखना है, सभी के वीडियो मैंने वीडियोस में अपलोड कर रखे हैं, आप वहां जाकर जरूर देखें, आपको बहुत बेनिफिट मिलने वाला है। तो चलिए आज के वीडियो के बारे में अपन बात करने वाले हैं, जो अपना मेन पॉइंट है। दोस्तों आपके 20 क्वेश्चंस रहने वाले हैं टोटल। मैं agriculture, बायोलॉजी, केमिस्ट्री की बात कर रहा हूं सिर्फ इस वीडियो में। किसकी बात कर रहा हूं? agriculture, बायोलॉजी, केमिस्ट्री। आपके पीसीबी में भी लगभग यही पैटर्न रहता है, नो डाउट। हिंदी इंग्लिश में आपके, चलो मैं एक बार पेपर की बात कर लेता हूं, आ जाएगा। देखो पहले भी मैंने आपको बताया था प्यारे बच्चों, agriculture, बायोलॉजी, इसके अलावा केमिस्ट्री हो गया, हिंदी हो गया और आपके इंग्लिश। हिंदी और इंग्लिश में आपका पेपर रहता है वो 80 नंबर का रहता है। इसके अलावा 20 नंबर आपके सत्रांक के होते हैं और ये 100 प्लस 100 नंबर का होता है। हिंदी 100 का है और इंग्लिश 100 का है। ओके डन। लेकिन आपके agriculture, बायोलॉजी, केमिस्ट्री में पेपर आपके 56 का रहता है, 30 नंबर आपके सत्रांग और 14 नंबर आपके, सॉरी 30 नंबर आपके प्रैक्टिकल और 14 नंबर आपके रहता है सत्रांग का। इस प्रकार से आपके टोटल 100 नंबर का होता है। अब मैं सिर्फ बात कर रहा हूं 56 नंबर की बात कर रहा हूं कि 56 नंबर को किस पार्ट्स में डिवाइड किया गया, कितने पार्ट्स में डिवाइड किया गया, क्वेश्चन की नंबरिंग क्या है, वो मैं बात करने वाला हूं यहां पर। ओके डन, आ जाओ। देखो फर्स्ट क्वेश्चन जिसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहने वाले हैं, इसमें टोटल 16 क्वेश्चन होंगे, एक क्वेश्चन आधा नंबर का रहने वाला है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे आपके 16, एक क्वेश्चन रहने वाला है आधा नंबर का, टोटल 16 क्वेश्चन होंगे और उनकी नंबरिंग रहने वाली है 8।
एनी डाउट्स? ऑब्जेक्टिव का काम हो गया। पहले ऑब्जेक्टिव नौ क्वेश्चन आते थे, आजकल अब उसको बढ़ाकर सोलह क्वेश्चन कर दिया है। ओके, चलिए नेक्स्ट। सेकंड क्वेश्चन है फिल इन द ब्लैंक्स, रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। जो क्वेश्चन आपके आने वाले हैं टोटल दस क्वेश्चन, और एक क्वेश्चन आधा नंबर का रहने वाला है, और टोटल दस क्वेश्चन अपने पाँच नंबर के होंगे। एनी डाउट? ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो गए, फिल इन द ब्लैंक्स हो गए। थर्ड क्वेश्चन जिसमें वन वर्ड में आपको आंसर देना है प्यारे दोस्त। क्वेश्चन आएगा बड़ा, लेकिन उसमें सिर्फ आपको एक शब्द में, एक वर्ड में आपके क्या मांगेगा, आंसर मानेगा। और इसमें आठ क्वेश्चन रहने वाले हैं, एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा, टोटल मार्किंग रहने वाली है आठ। कोई प्रॉब्लम? ऑब्जेक्टिव की बात होगी, फिल इन द ब्लैंक्स हो गया और वन वर्ड वाले हो गए। ये हो गए छोटे क्वेश्चन। सबसे ज्यादा कमान अपने को छोटे क्वेश्चन पे रखनी है। मैंने इसके भी वीडियो बनाए हैं, आप वो जरूर देखें। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होता है ना लेसन के, चैप्टर के लास्ट में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट होते हैं वहाँ से ज्यादा क्वेश्चंस बनते हैं, और हर साल क्वेश्चंस रिपीट भी होते हैं प्यारे दोस्तों, ध्यान रखना। आ जाओ नंबर फोर, क्वेश्चन नंबर फोर से लेकर फिफ्टीन तक, चार से लेकर पंद्रह तक, मतलब टोटल बारह क्वेश्चन आने वाले हैं और एक क्वेश्चन डेढ़ नंबर का रहने वाला है। बारह क्वेश्चन ऐसे आएँगे जो डेढ़ डेढ़ नंबर के होंगे और इनकी नंबरिंग रहने वाली है अट्ठारह, अट्ठारह नंबर रहने वाले हैं। अट्ठारह, बारह क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन डेढ़ नंबर का रहने वाला है। नेक्स्ट सोलह से लेकर अट्ठारह तक, इसमें दो क्वेश्चन आएँगे, एक क्वेश्चन, सॉरी इसमें तीन क्वेश्चन आएँगे और एक क्वेश्चन तीन नंबर का रहने वाला है। तीन क्वेश्चन है जो कि तीन नंबर के हैं, लेकिन इसमें अथवा में आएँगे, तीन क्वेश्चन अलग-अलग अथवा में आएँगे जिसमें अपने को एक करना पड़ेगा, दोनों में से एक करना पड़ेगा। इस प्रकार से तीन क्वेश्चन है और तीनों में से तीन, मतलब क्वेश्चन तो छह हो गए, लेकिन छह में से तीन ही करना पड़ेगा क्योंकि अथवा में है, तो टोटल नंबरिंग हो गई नौ। एक क्वेश्चन तीन नंबर का है तो तीन क्वेश्चन हो गए तीन, मतलब नौ नंबर के हो गए। लास्ट उन्नीस और बीस क्वेश्चन, दो क्वेश्चन आएँगे, एक क्वेश्चन आपके चार नंबर का रहने वाला है और दो क्वेश्चन आपके आठ नंबर के होंगे। टोटल मार्किंग हो गई फिफ्टी सिक्स का। इस तरीके से पेपर होगा प्यारे दोस्तों। मुझे उम्मीद है दी गई जानकारी आपको समझ में आओगी, बट मैं एक बार फिर से रिवाइज कर देता हूं। आपके सोलह क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव होंगे, आपके रिक्त स्थान की पूर्ति वाले दस क्वेश्चन होंगे, आठ क्वेश्चन आपके वन वर्ड वाले होंगे, डेढ़ डेढ़ नंबर के आपके बारह क्वेश्चन होंगे, तीन क्वेश्चन तीन तीन नंबर के होंगे और दो क्वेश्चन आपके चार चार नंबर के होंगे। और इस प्रकार से आपके फिफ्टी सिक्स नंबर का पेपर होगा। Agriculture, biology, chemistry, physics, chemistry, जो भी आपके बायो चलता है, बायोलॉजी स्ट्रीम की मैं बात कर रहा हूं तो उसमें भी, तो ये है पैटर्न। तो मुझे उम्मीद है दी गई जानकारी आपको समझ में भी आई होगी। तो ट्वेल्थ से रिलेटेड कोई भी टॉपिक्स हो जो आपके समझ में नहीं आ रहा हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, यूट्यूब पर उसकी क्लास लगा दी जाएगी। तो मुझे उम्मीद है आपको जानकारी समझ में आई होगी। धन्यवाद।